नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है आपके अपने YouTube platform you are study में। आज के इस वीडियो में लेके आया हूँ अर्धवार्षिक और बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट कक्षा आठवीं का विज्ञान विषय का पेपर, जो कि आपके आने वाले अर्धवार्षिक और बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण रहने वाला है और आप सभी विद्यार्थियों के लिए वरदान साबित होने वाला है। तो आपसे निवेदन रहेगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। कई सारे विद्यार्थी क्या करते हैं, वीडियो को अंत तक तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो विद्यार्थियों ये बिल्कुल फ्री है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारा भी कुछ सपोर्ट हो सके और हम भी आपके लिए अच्छे से पेपर लेकर आ सके। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। पहला प्रश्न, खरपतवार हटाने को कहते हैं कटाई, निराई, बुआई, थ्रेशिंग। तो विद्यार्थियों इसका सही आंसर होगा खरपतवार हटाने को निराई कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर ब रहेगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, मादा मादा एडिस मच्छर वाहक है, यानी मादा एडिस मच्छर है वो किसका वाहक है? तो इसका सही आंसर होगा डेंगू रोग का वा, वायरस है, यानी डेंगू रोग है वो मादा एडिस मच्छर के कारण होता है। अगर यहाँ पे मादा एनाफिलीज आ जाता तो आपका मलेरिया हो जाता, क्योंकि एनाफिलीज से मलेरिया होता है और एडिस से है वो डेंगू होता है। अगला प्रश्न है, कृत्रिम रेशम है, तो रेयॉन है वो कृत्रिम रेशम है, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ब रहेगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसको पीटकर पतले चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर होगा जिंक को। जिंक को पीटकर पतले चादरों के रूप में भी बदल सकते हैं। विद्यार्थियों आज मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, मेरे को जुकाम हुआ है, लेकिन फिर भी आपके लिए वीडियो लेकर आ रहा हूं। तो मेरी मेहनत के लिए आप वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस पेपर को अंत तक जरूर देखिएगा। पांचवा प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका या रुधिर कोशिका? तो इसका सही आंसर होगा तंत्रिका कोशिका सबसे बड़ी कोशिका है। दो और भी ऑप्शन है, पेशी कोशिका और उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, यानी खाली जगह को भरना है। पहला है कि इस प्रकार का जनन, यहाँ पे जन्म नहीं है जनन है, ठीक है ना, जनन। तो इस प्रकार का जनन जिसमें नर और मादा युग्म का चयन होता है लैंगिक जनन कहलाता है। तो इसमें आपको लिखना है लैंगिक जनन। अगला रिक्त स्थान है, किसी पृष्ठ के प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। तो इसमें लिखना है दाब। अगला प्रश्न है, घर्षण से ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो इसमें लिखना है ऊष्मा, ऊष्मा, ठीक है। अगला है, किसी वस्तु पर एक दोलन को पूरा करने के लिए लिए गए समय को आवर्तकाल कहते हैं। तो इसमें आवर्तकाल आपको भरना है, उत्तर मैंने लाल में दे रखा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में सही कथन के सामने टी और गलत कथन के सामने एफ लिखना है। तो इसमें पहला देखिए, प्लास्टिक विद्युत का सुचालक है, गलत है ये तो, क्योंकि प्लास्टिक में लाइट थोड़ी चलती है, नहीं चलती है ना, तो प्लास्टिक विद्युत का कुचालक है, तो इसलिए यहाँ पे सुचालक दे रखा है, इसलिए ये एफ हो जाएगा, यानी गलत।
अगला है तड़ित एक विशाल स्तर की चिंगारी है जिसके साथ ध्वनि भी उत्पन्न होती है। बिल्कुल सही बात है। तड़ित का मतलब होता है बिजली जो कि बारिश के समय गिरती है वो, तो तड़ित एक विशाल स्तर की चिंगारी है, बिल्कुल सही है। इसके साथ में ध्वनि भी उत्पन्न होती है यानी आवाज करती है, तो टी लिखना है। खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि खाद से ही तो मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में मिलता है, तो ऑप्शन नंबर टी आप इसमें भरेंगे। और अंतिम है कि मादा एनाफिलीज मच्छर डेंगू वायरस का वाहक है, गलत, क्योंकि मादा एनाफिलीज है ये मलेरिया का वाहक है, यहाँ पे डेंगू दे रखा है इसलिए ये गलत हो जाएगा। डेंगू का कौन सा है, एडिस है, तो एफ लिखना है आपको। फिर इसके बाद में इनको मिलान करना है, जैसे कि चिकन पॉक्स वायरस, टाइफाइड और फिर मलेरिया, और फिर उसके बाद में अगला है वो है गेहूं का रस्ट। अगला प्रश्न है रबी की फसल के दो उदाहरण दीजिए और खरीफ की फसल के दो उदाहरण दीजिए। रबी की फसल गेहूं और चना, यानी वर्तमान में जो सियालू फसल बोलते हैं जिसको अपन आ, जो कि सितंबर अक्टूबर अक्टूबर नवंबर से लेकर फरवरी मार्च तक होती है, तो इसमें गेहूं और चना ये आपके हो जाएगा। खरीफ की फसल धान और मक्का हो जाएगा। अगला प्रश्न है रेयोन क्या है, इसके उपयोग पर प्रकाश डालिए। तो रेयोन रेशम के गुणों वाला एक रेशा है जो मानव द्वारा निर्मित है। इससे काष्ठ लुगदी के रासायनिक उपचार से प्राप्त किया जा जाता है। इसे रेयोन अथवा कृत्रिम रेशम भी कहते हैं। उपयोग की बात करें तो रेयोन को कपास के साथ मिलाकर रेशम की चादर बना सकते हैं और उनके साथ रेयोन को मिलाकर कालीन और गलीचा तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न है सोडियम और पोटेशियम को मिट्टी के तेल में क्यों रखा जाता है? तो विद्यार्थियों उसका सही आंसर होगा सोडियम और पोटेशियम दोनों ही अधिक क्रियाशील धातुएं हैं। ये वातावरण और जल के साथ काफ़ी तीव्रता से क्रिया करती हैं और जल जाती हैं, इसीलिए वायु और नमी से अलग रखने के लिए उन्हें मिट्टी के तेल में रखा जाता है। अगला प्रश्न है आघात वर्धनीयता से आप क्या समझते हैं? धातुओं का वह गुण जिसके कारण उन्हें पीटकर पतली चादर यानी शीटें बनाई जाती हैं, आघात वर्धनीयता कहते हैं। यानी धातु होता है लेकिन उनको पीट कर पतली चादर के रूप में बना सकते हैं, बदल सकते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? आघात वर्धनीयता कहते हैं। तन्यता किसे कहते हैं? तन्यता की परिभाषा लिखिए। धातुओं का वह गुण जिसके कारण उनसे तार खींचे जा सकते हैं, तन्यता कहलाती है। अगला प्रश्न है कोलतार क्या है, इसका क्या उपयोग है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न रहेगा। प्रश्न संख्या चौदह है मोमबत्ती की ज्वाला का चित्र बनाइए। मोमबत्ती की ज्वाला का चित्र बनाना इस तरह से आपको बनाना है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट कीजिए। अंतर स्पष्ट करना है किसमें? चिड़ियाघर एवं अभ्यारण्य, संकटापन्न और विलुप्त स्पीसीज। तो संकटापन्न और विलुप्त स्पीसीज के बारे में बताते हैं। वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है वे विलुप्त होते हो सकते हैं, जैसे कि सफ़ेद चीता और हाथी आदि। ये संकटापन्न स्पीसीज है। और विलुप्त का मतलब है वे स्पीसीज जो, वे जंतु जो कि पृथ्वी से विलुप्त हो चुके हैं, जैसे कि डायनासोर। अगला प्रश्न है, पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका का रेखा चित्र बनाकर उनके तीन अंतर लिखिए। इस तरह से इनके तीन अंतर भी आपको लिखने हैं। ये पादप कोशिका का है और ये जंतु कोशिका का है। प्रश्न संख्या सत्रह, मानव के मादा जनन तंत्र और नर नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो मा, मादा जनांग ये हैं और नर जनांग ये हैं, इनके चित्र बनाने हैं। इस तरह से इनके पार्ट हैं, इनको अच्छे से देख लीजिएगा। प्रश्न संख्या अठारह है, यौन आरंभ के समय होने वाले शारीरिक परिवर्तनों की सूची बनाइए। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, स्टार लगा दीजिएगा, पक्का सपने वाला है। और ऋतुस्राव क्या है वर्णन कीजिए, ये भी पक्का आने की संभावना रहेगी। प्रश्न संख्या उन्नीस है कि वर्णन कीजिए घर्षण किस प्रकार शत्रु और मित्र दोनों हैं। ये भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बार बार हमारे मॉडल पेपर में आ रहा है, इसका मतलब ये प्रश्न आने की पूरी संभावना रहेगी। और अंतिम प्रश्न है कि आसुत जल को किस प्रकार विद्युत का चालक बनाया जा सकता है, अथवा में ऑप्शन मिल जाएगा क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है, यदि नहीं तो इसे चालन बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो विद्यार्थियों ये था कक्षा आठ का विज्ञान विषय का पेपर, जो कि आपके आने वाले अर्धवार्षिक और बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेगा। ऐसे ही पेपर देखने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ ही कमेंट करके बताइए अगला कौन से विषय का पेपर चाहिए, जरूर मैं लेकर आता रहूँगा आपके लिए पेपर। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।